इलाबाद हाई कोट ने यूपी में डेंगू और मलेरिया के बढ़ते मामनों पर स्वता संग्यान लिया है कोट ने यूपी सरकार से पूछा है कि इससे निपटने के लिए क्या व्यवस्था की गई है कोट ने इसकी व्यापक रिपोर्ट मांगी है यह आदेश न्यायमूर्थी प्रीतिंग का दिवाकर और न्यायमूर्थी अजय भनोट की पीट ने कई अधिवक्ताओं द्वारा डेंगू, मलेरिया और चिकन दुनिया होने की शिकायत पर पारित किया है कोट ने पूछा कि क्या राज्य सरकार के पास ये पता लगाने के लिए कोई तंत्र है कि मलेरिया का कौन सा जीनोम प्रमुख है पीट ने इस पर प्रभावी नियंतरन के लिए सरकार की संरचना और प्रक्रिया के बारे में भी ब्यौरा मांगा अपर महाधिवक्ता मनीश गोयल ने कहा कि मच्छर जनित बीमारियों से निपटने के लिए पूरी तयारी की है और कार्यकारी तंत्र पूरी तरह से काम कर रहा है मच्छरों पर नियंतरन के लिए कार्यवाही की जा रही है हालां कि कोट ने मामले में 6 नवंबर की तिथी तै करते हुए विस्तरित रिपोर्ट प्रस्तुत करने को कहा कोट ने ये भी कहा कि वो इस संबंद में विस्तरित आदेश पारित करेगी